हेलो एवरीवन, तो कैसे आप सभी? I hope आप सभी स्टूडेंट ठीक होंगे। तो मैं विवेक आपका फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने परिवार CollegeUpdates में। तो देखिए, फर्स्ट सेमेस्टर के जितने भी ऐसे स्टूडेंट हैं जिनका एग्ज़ाम है मार्च से, और अब उनको सबसे ज़्यादा टेंशन हो गई है उनके सेकंड सेमेस्टर को लेकर, ठीक है। तो इस वीडियो में मैं आपके वही डाउट क्लियर करूंगा, पूरी कोशिश करूंगा जो भी आपके मन में सवाल आ रहे हैं वो सारे सवाल के जवाब मैं दे पाऊँ। उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन भी दबा ले। उसका बेनिफिट ये रहेगा कि जो भी अपडेट रहेगी वो आपको टाइम टू टाइम मिलती रहेगी। देखिए, पहली चीज़, जितने भी सोल, एन सी वेब और रेगुलर के फर्स्ट सेमेस्टर के स्टूडेंट हैं, सेकंड सेमेस्टर की टेंशन बिल्कुल मत ले, क्योंकि अभी मैं कमेंट देख रहा हूँ, एक कमेंट बहुत ज़्यादा हमारी टीम को मिल रहा है, उत्तराखंड वाले नाम से कोई आईडी है, तो वो कह रही है सर सेकंड सेमेस्टर के बारे में हम हमें बता दो। तो देखिए, सेकंड सेमेस्टर की जो एग्ज़ाम की डेट है, पहले तो ये देख लीजिए एग्ज़ाम की डेट मई है या अगस्त है, पहली चीज़ देखिए। सेकंड सेमेस्टर की जो एग्ज़ाम की डेट है वो आपकी अकेडमिक कैलेंडर, जो दिल्ली विश्वविद्यालय का अकेडमिक कैलेंडर होता है पूरे साल का, उसके अकॉर्डिंग आपकी जो सेकंड सेमेस्टर की जो एग्ज़ाम है वो पाँच अगस्त से शुरू होंगे। ये अकेडमिक कैलेंडर के अकॉर्डिंग कहा गया है। बट वहीं दिल्ली विश्वविद्यालय ने जब एक नोटिस निकाला जिसमें फर्स्ट सेमेस्टर के एग्ज़ाम ऑनलाइन कंफर्म किए, तो उन्होंने उसमें ये भी कहा कि हम सेकंड, फोर्थ और सिक्स सेमेस्टर की जो एग्ज़ाम है वो मई महीने में हम करा सकते हैं। मतलब हो सकता है, पॉसिबिलिटी है कि सेकंड सेमेस्टर के एग्ज़ाम आपके फोर और सिक्स सेमेस्टर के साथ मई के अंदर हो जाए, मई मई के महीने में हो जाए। ये सिर्फ एक टेंटेटिव डेट है जो मई के महीने वाली है। बाकी पाँच अगस्त आपकी कंफर्म डेट है और टेंटेटिव डेट आपकी पाँच वो आपकी मई है कि मई से हम एग्ज़ाम लेंगे, ऐसा दिल्ली विश्वविद्यालय विद्यालय ने कहा है। बट दिल्ली विश्वविद्यालय ने जो अकेडमिक कैलेंडर निकाला उसके अकॉर्डिंग जो आपके एग्ज़ाम है सेकंड सेमेस्टर के वो आपके पाँच अगस्त से दिखा रहा है, ठीक है। तो इसके ऊपर अभी कोई अपडेट नहीं है कि कंफर्म डेट क्या है। हम तो अकेडमिक कैलेंडर को लेके चलेंगे क्योंकि कंफर्म डेट उसी में होती है। तो पाँच अगस्त मान के चलिए, हो सकता है दिल्ली यूनिवर्सिटी जल्दी कराने के चक्कर में आपकी जो एग्ज़ाम है वो मई में ले ले। तो इसके लिए अभी टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं है। अगर आप टेंशन लोगे तो आपका फर्स्ट सेमेस्टर भी बेकार हो जाएगा, ठीक है। दूसरी चीज़, एग्ज़ाम ऑफलाइन होंगे या ऑनलाइन होंगे, पहला सबसे बड़ा सवाल। देखिए, पहली चीज़ दोबारा बता रहा हूँ, सेकंड सेमेस्टर की जो एग्ज़ाम है वो ऑफलाइन मोड में कंडक्ट कराने के 99% चांस है। दोबारा कह रहा हूँ, सेकंड सेमेस्टर की जो एग्ज़ाम है वो ऑफलाइन मोड में कराने के लिए 99% ऑफलाइन होंगे, कंडक्ट होंगे। 1% हो सकता है कि आपको ऑनलाइन मोड दिया जाए, बट 99% आपके जो एग्ज़ाम है सेकंड सेमेस्टर के वो ऑफलाइन मोड पर ही कंडक्ट कराए जाएंगे, यानी ऑफलाइन मोड पर ही होंगे। अभी तक इसके लिए कोई भी मोड निश्चित नहीं हुआ है सेकंड सेमेस्टर के, क्योंकि अभी तक इसकी डेट ही फिक्स नहीं हुई है, क्योंकि दिल्ली यूनिवर्सिटी अपने अकेडमिक कैलेंडर में जो उसने डेट बताई थी उसके विपरीत बता रहा है कि हम मई में लेंगे। तो इसीलिए दिल्ली यूनिवर्सिटी जल्दी आने वाले टाइम पर डिसाइड कर देगी। जैसे डिसाइड कर देगी कि हम एग्ज़ाम किस महीने में लेंगे, हम आपको क्लियर कर देंगे। तो फिलहाल मैं दोबारा बता रहा हूँ, अभी तक दिल्ली विश्वविद्यालय की तरफ से यही क्लियर नहीं किया गया कि हम सेकंड सेमेस्टर की जो एग्ज़ाम है वो मई में लेंगे या अगस्त में लेंगे। अगर मैं मई की बात करूँ तो भी अकेडमिक कैलेंडर में अगस्त क्यों दे रखा है दिल्ली विश्वविद्यालय ने, ठीक है, क्योंकि उसमें मार्च दे रखा था और एग्ज़ाम आपके मार्च से ही स्टार्ट हो रहे हैं। तो कुल मिला के एक से डेढ़ महीने के अंदर एग्ज़ाम होने के बाद सवाल ही नहीं होता कि आपके जो सेकंड सेमेस्टर के एग्ज़ाम है मई में हो जाए। आप खुद देखिए, मार्च से आपके अप्रैल के बीच में एग्ज़ाम चलेंगे, क्या एक महीने के अंदर आपका रिजल्ट सेकंड सेमेस्टर का आ जाएगा? पॉसिबल ही नहीं है, बिल्कुल नहीं आ सकते आपके रिजल्ट। देख लीजिए, जैसे मार्च में आपके एग्ज़ाम हुए, मेरी बात सुनिए, मार्च में एग्ज़ाम हुए, दस अप्रैल तक एग्ज़ाम चले और सीट चेक करने में कितना टाइम लग जाएगा, कम से कम एक से डेढ़ महीना तो लगेगा। और मई में ये एग्ज़ाम बता रहे, फिर एडमिशन भी होना है आपका, तो कुल मिला के मई में तो पॉसिबल ही नहीं है कि आपका किसी भी तरीके से एग्ज़ाम हो जाए, आप तैयारी भी नहीं कर पाओगे इतनी जल्दी। तो कुल मिला के हाँ, आपको टाइम दिया जा सकता है, हो सकता है अगस्त में हो जाए। तो मैं यही कहूँगा, अभी टेंशन लेने की किसी को कोई ज़रूरत नहीं है। जैसे अभी तैयारी आप कर रहे हो फर्स्ट सेमेस्टर को करते रहिए, हम आपकी तैयारी करवा देंगे। ऑफलाइन एग्ज़ाम की भी कई कुछ चीज़ें ऐसी होती है ऑफलाइन एग्ज़ाम में ऑनलाइन से डिफरेंट होती है। पहली चीज़, ऑफलाइन में जो आपकी तैयारी काफ़ी अच्छी होनी चाहिए, क्योंकि वहाँ पे आपको कोई बताने वाला नहीं होगा, जो आपने पढ़ के आए हो वही आपको लिखना होता है। तो कुल मिला के ऑफलाइन एग्ज़ाम के लिए मैं आपसे यही कहूँगा कि अभी टेंशन मत ले लेना। ऑफलाइन एग्ज़ाम कराने के ज़्यादा चांसेस है आपके सेकंड सेमेस्टर के 99% है, 1% हो सकता है कि ऑनलाइन हो जाए, वैसे मुश्किल ही है, ठीक है। और अभी तक महीना कंफर्म नहीं हुआ है, क्योंकि मार्च अप्रैल में आपके पेपर है और मई में एग्ज़ाम कैसे हो सकते हैं, साफ सीधी बात है, सबको पता है, ठीक है। तो इसीलिए सेकंड सेमेस्टर का भी महीना क्लियर नहीं किया गया है, तो हम अकेडमिक कैलेंडर के अकॉर्डिंग ही चलेंगे। जो आपका एग्ज़ाम की डेट है वो पाँच अगस्त ही बताई गई है, यानी कुल मिला के आपके पास तीन महीने का टाइम रहेगा, तीन से चार महीने का, ठीक है। बाकी ऑनलाइन ऑफलाइन मोड अभी क्लियर यही है कि 99% आपके ऑफलाइन होंगे, क्योंकि जिस तरीके से हालात अब सुधर रहे तो अब तो ऑनलाइन के चांसेस काफ़ी कम हो जाएंगे अगस्त तक। तो इससे कोई मैंने उससे वो नहीं होता, आपको काफ़ी एक्सपीरियंस है देने का तो आप दे दे दोगे, ठीक है। फर्स्ट सेमेस्टर ही ऑनलाइन ज़रूरी थी क्योंकि स्टडी काफ़ी let start हुई थी, और कहीं ना कहीं जैसे होगा मैं आपको बता दूंगा, ठीक है। तो टेंशन वाली बात नहीं, हम आपके साथ हैं। फर्स्ट सेमेस्टर में भी हम आपके साथ थे, सेकंड में भी रहेंगे, थर्ड में भी रहेंगे, फोर्थ में भी रहेंगे, फिफ्थ में भी रहेंगे, सिक्स्थ में भी रहेंगे, डिग्री तक हम आपके साथ हैं। टेंशन वाली कोई बात नहीं है। इसीलिए हम कहते हैं हमारे साथ जुड़ जुड़ जाइए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, Telegram चैनल हमारा ज्वाइन कर लेना। और अभी भी जितने भी कमेंट स्टूडेंट करेंगे कि सर सेकंड सेमेस्टर की फिक्स डेट क्या है, तो अकेडमिक कैलेंडर के अनुसार जो ऑफिशियल डेट है वो आपकी पाँच अगस्त है और जो अनऑफिशियल डेट है वो आपकी मई में बताई गई है दिल्ली विश्वविद्यालय के अकॉर्डिंग। पता नहीं कैसे बता दी सेकंड सेमेस्टर के एग्जाम मई में होंगे। तो देखने वाली बात है क्या से क्या होता है, हम आपको अपडेट कर देंगे, ठीक है। तो वीडियो कैसे लगी, वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। Thank you so much.